नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में बहाल होंगे पाँच सौ तिरासी उत्पाद सिपाही, एक जून से ऑनलाइन आवेदन शुरू। Jharkhand में पाँच सौ तिरासी उत्पाद सिपाही बहाल होंगे, इसके लिए एक जून से 30 जून तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने बुधवार को इसका विज्ञापन भी जारी कर दिया है। उत्पाद सिपाही में सामान्य वर्ग में दो सौ सैंतीस, अनुसूचित जनजाति के एक सौ अड़तालीस, अनुसूचित जाति के संतावन, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के 50, पिछड़ा वर्ग के 32 और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के उनसठ की नियुक्ति होगी। अभ्यर्थी निर्धारित योग्यता व अर्हता के आधार पर 30 जून तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। अभ्यर्थी 2 जुलाई की मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क जमा कर सकेंगे। वहीं फोटो हस्ताक्षर अपलोड कर उसका प्रिंट आउट के लिए 4 जुलाई की मध्य रात्रि तक लिंक उपलब्ध रहेगा। वहीं 6 से 8 जुलाई तक अभ्यर्थी अपना नाम, जन्मतिथि, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी छोड़ अन्य त्रुटियों को सुधार कर सकेंगे। इसके लिए जेएसएससी लिंक उपलब्ध कराएगा। Jharkhand में अगले तीन दिनों तक अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट हो सकती है। इसके बाद भी अगले दो दिन तक कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। मौसम केंद्र के मुताबिक राज्य के उत्तर पूर्वी इलाकों में कहीं-कहीं ओलावृष्टि की भी संभावना है। लिहाजा देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज के लोगों को एहतियातन बरतने की जरूरत है। इस दौरान वज्रपात के साथ साथ 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से सतही हवा के भी चलने की संभावना है। अलर्ट इसलिए रहने की जरूरत है क्योंकि पिछले दिनों dumka में जबरदस्त ओलावृष्टि हुई थी। इससे लोगों को काफ़ी नुकसान भी उठाना पड़ा था। सब्जी की फसल के साथ साथ गाड़ियों और खपड़ैल घरों को भी क्षति पहुंची थी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देश के सबसे बड़े हाई कोर्ट परिसर का किया उद्घाटन। तीन दिवसीय Jharkhand दौरे पर Ranchi पहुंचे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Jharkhand को नए हाई कोर्ट परिसर की सौगात दी है। Jharkhand के नए और भव्य हाई कोर्ट परिसर के उद्घाटन समारोह में राष्ट्रपति के अलावा chief justice of India D Y Chandrachud, केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन और राज्यपाल राधाकृष्णन भी मौजूद रहे। हाई कोर्ट परिसर का उद्घाटन करते हुए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने न्यायिक प्रक्रिया की जटिलताओं की बात न्यायिक प्रक्रिया की जटिलताओं पर बात करते हुए राष्ट्रपति ने कहा है कि हमें भरोसा है कि न्यायिक प्रक्रिया की इन जटिलताओं को बदलाव आएगा। उन्होंने कहा है कि सीजेआई, कानूनी मंत्री सहित अन्य कानून के जानकार लोग यहां मौजूद हैं, उन्हें इस समस्या का समाधान निकालना होगा। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने कहा है कि न्यायिक प्रक्रिया में स्थानीय भाषा का अधिक से अधिक उपयोग होना चाहिए, इससे लोगों का न्यायिक प्रक्रिया में भरोसा बढ़ेगा।
Jharkhand में 16 जून से बैक टू स्कूल अभियान। Jharkhand में तिरपन हजार दो सौ सैंतालीस बच्चे स्कूली शिक्षा से बाहर हैं। उन्हें स्कूल से जोड़ने के लिए 16 जून से बैक टू स्कूल अभियान चलाया जाएगा। यह अभियान 15 जुलाई तक चलेगा और 5 से 18 साल के वैसे सभी बच्चे जो स्कूल नहीं आ रहे उन्हें स्कूलों में नामांकित कराया जाएगा। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने गाइडलाइन जारी कर दिया है। बता दें, Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में 6 से 14 वर्ष आयु वर्ग तक के सैंतीस हजार छः सौ नवासी बच्चे स्कूल से बाहर हैं। वहीं माध्यमिक कक्षा के 14 वर्ष से ऊपर व 18 वर्ष तक के पंद्रह हजार पाँच सौ अंठावन छात्र छात्राएं स्कूल नहीं जा पा रहे। इन्हें स्कूली शिक्षा से जोड़ने के लिए बैक टू स्कूल अभियान शुरू किया जा रहा है। आदिम जनजाति के लोगों से मिलकर राष्ट्रपति भावुक। Jharkhand के Ranchi में राजभवन के दरबार हॉल में बुधवार को नजारा कुछ और था। विलुप्त हो रही आदिम जनजाति समुदाय के जो लोग दूसरे समुदाय के लोगों से भी बात करने में घबराते हैं, वे भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से सीधे बात कर रहे थे। उनके लिए यह क्षण काफ़ी आनंददायक, खुशी और आशा की नई किरण लाने वाला था। राष्ट्रपति भी उनसे बात करते हुए काफ़ी भावुक थी। उन्होंने बारी बारी से सभी के पास जाकर उनसे बात की और उनकी समस्याओं को जानने का प्रयास किया। बता दें, इससे पहले इस समुदाय के किसी सदस्य ने राष्ट्रपति को स्वयं द्वारा बनाई गई चटाई तथा टोकरी भेंट की तो किसी ने उपजाए गए कुर्थी दाल भेंट की। राष्ट्रपति ने उनका उपयोग करने का आश्वासन भी दिया है। एक सदस्य ने राष्ट्रपति को पत्तियों की टोपी भी पहनाई है। आदिवासी बहुल राज्यों में उच्च न्यायिक सेवाओं में लागू हो आरक्षण। Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने उच्च न्यायिक सेवा में आरक्षण की वकालत की है। उन्होंने कहा है कि आदिवासी बहुल राज्यों में इस सेवा में आरक्षण लागू हो। Jharkhand उच्च न्यायालय के उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि Jharkhand में सुपीरियर जुडिशियल सर्विस में आदिवासी समुदाय का प्रतिनिधित्व नग्न है। उनके अनुसार इसमें आरक्षण लागू नहीं होने से ऐसा होता है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि न्यायिक सुदृढ़ीकरण तथा सुधार को लेकर केंद्र का जो भी प्रोजेक्ट Jharkhand आएगा, राज्य सरकार उसमें पूरा सहयोग करेगी। भविष्य में उसमें जो भी आवश्यकता होगी राज्य सरकार उसे प्राथमिकता देगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand उच्च न्यायालय का नया भवन सरल, सुलभ तथा तीव्र न्याय दिलाने में मील का पत्थर साबित होगा। उन्होंने जेलों में बंद विचाराधीन कैदियों पर चर्चा करते हुए कहा है कि Jharkhand में कई गरीब, आदिवासी, दलित एवं कमजोर ऐसे कैदी आर्थिक व जानकारी के अभाव तथा इससे समय पर न्याय नहीं मिलने के कारण जेल में बंद हैं। जेएसएससी ने निकाली बम्पर बहाली। Jharkhand में सरकारी नौकरी की प्रतीक्षा कर रहे अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें, राज्य सरकार की ओर से एक तरफ जहां बड़े पैमाने पर शिक्षकों की नियुक्ति की जा रही है, वहीं दूसरी तरफ कनीय सचिवालय सहायक सहित विभिन्न पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है।
Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने सचिवालय सहायक सहित विभिन्न पदों के लिए विज्ञापन जारी कर दिया है, जिसके तहत 29 मई से लेकर 28 जून तक आवेदन किया जा सकेगा। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन मांगा है, जो आयोग की वेबसाइट J S S C dot N I C dot in पर लॉगिन करके समर्पित किया जा सकता है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा जारी विज्ञापन के अनुसार सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के आठ सौ तिरसठ, कनीय सचिवालय सहायक के तीन सौ बाईस, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के 245, प्लानिंग असिस्टेंट के पाँच पदों पर बहाली होगी। इसके लिए योग्यता किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक या समकक्ष डिग्री रखी गई है। सही मायनों में लोगों को न्याय दिलाना न्यायपालिका का दायित्व राष्ट्रपति। Jharkhand हाईकोर्ट के नए भवन के उद्घाटन समारोह के दौरान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि कई वर्षों तक समय, पैसा और रातों की नींद बर्बाद करने के बाद जब किसी को न्यायालय का आदेश मिलता है तो उसे कुछ पल के लिए खुशी मिलती है। उसे लगता है कि चलो भले ही कई वर्ष देर हुए हैं लेकिन अंधेर नहीं है। कुछ दिनों बाद उनकी खुशी गायब हो जाती है क्योंकि उसे सही मायने में न्याय नहीं मिलता। उसको फिर से अवमानना के दौर से गुजरना होता है। उसे फिर से अपने मामले में मिले आदेश का पालन कराने के लिए कोर्ट का सहारा लेना पड़ता है। बता दें, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आम आदमी अब कहाँ जाए, इसका समाधान निकालना होगा। इसके लिए नियम भी बनाने पड़े तो बनाना चाहिए। खूंटी में तीस हजार महिलाओं को संबोधित करेंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू खूंटी में महिला सम्मेलन में स्वयं सहायता समूह की पच्चीस हजार से तीस हजार महिलाओं को संबोधित करेंगी। संवाद का उद्देश्य राज्य भर में स्वयं सहायता समूह में जनजातीय महिलाओं के लिए आजीविका और स्वास्थ्य पर ध्यान केंद्रित करना है। महामहिम द्रौपदी मुर्मू का यह कार्यक्रम खूंटी जिले के बिरसा मुंडा कॉलेज स्टेडियम में होगा। इसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। पुलिस एवं प्रशासन ने बाकायदा रिहर्सल भी कर लिया है। वंदे भारत ट्रेन Jharkhand में जल्द किया जाएगा लॉन्च। Jharkhand के लोग बेसब्री से रांची पटना के बीच चलने वाली वंदे भारत ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही लोगों का यह इंतजार खत्म होने वाला है, क्योंकि दक्षिण पूर्वी रेलवे ने संकेत दिया है कि इस महीने के अंत तक Ranchi Patna Vande Bharat express train का परिचालन शुरू किए जाने की संभावना है। कोडरमा छात्रवृत्ति घोटाला मामला। कोडरमा में अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति घोटाला मामले में पुलिस ने रिटायर्ड लिपिक मोहम्मद मोबिन और कंप्यूटर ऑपरेटर मोहम्मद हैदर को गिरफ्तार कर लिया है। दोनों पर कोडरमा के कल्याण विभाग की ओर से दी जाने वाली अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति में करीब डेढ़ करोड़ की राशि गबन करने का आरोप है। पुलिस ने दोनों को बुधवार को ही जेल भेज दिया है। यह कार्रवाई कल्याण विभाग द्वारा अल्पसंख्यक छात्र छात्राओं को दी जाने वाली छात्रवृत्ति की राशि में गबन मामले को लेकर प्राथमिकी दर्ज होने के करीब सात महीने बाद हुई है। पुलिस की इस कार्रवाई से कल्याण विभाग में हड़कंप मचा हुआ है।
राज्यपाल के रूप में द्रौपदी मुर्मू का कार्यकाल आदिवासी नहीं भूल पाएंगे। जेएमएम। झामुमो के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का Jharkhand और भगवान बिरसा मुंडा की धरती पर स्वागत करते हुए कहा है कि Jharkhand गठन के बाद सबसे लंबे समय तक राज्यपाल रहने का गौरव उन्हें प्राप्त हुआ। इस दौरान उन्होंने Jharkhand के आदिवासी मूलवासियों के लिए कई अहम निर्णय लिए, जिसके लिए Jharkhand वासी आज भी उनके ऋणी हैं, आभारी हैं। सुप्रियो भट्टाचार्य को मीडिया से बातचीत के दौरान यह बात कही है। सुप्रियो ने कहा है कि राज्य के पूर्व सीएम रघुवर दास की सरकार ने आदिवासी मूलवासी की जमीन लूटने के लिए सीएनटी एक्ट संशोधन प्रस्ताव लाया, जो बतौर राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने उसे खारिज कर जो उपकार आदिवासी मूलवासियों पर किया उसे वे कभी भूल नहीं पाएंगे। दिनेश गोप से भी हो गई थी दो करोड़ रुपए की ठगी। Jharkhand के मोस्ट वांटेड नक्सली दिनेश गोप से पूछताछ के दौरान कई खुलासे हो रहे हैं। एनआईए के पूछताछ में दिनेश गोप ने बताया है कि आत्मसमर्पण कराने के नाम पर उससे दो करोड़ रुपए की ठगी हुई थी। बता दें, Jharkhand के most wanted PLFI supremo Dinesh Gop से दो करोड़ रुपए की ठगी की गई थी। यह ठगी उससे आत्मसमर्पण करवाने के लिए एक कदावर नेता के द्वारा की गई थी। एनआईए की तफ्तीश में यह बात सामने आई है। रिमांड पर दिनेश ने अपने कई खुलासे किए हैं। एनआईए सूत्रों के अनुसार आत्मसमर्पण के नाम पर दिनेश गोप से ठगी की गई। बता दें, पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप ने एनआईए के पूछताछ में बताया है कि आत्मसमर्पण करने को लेकर उसके साथ ठगी की गई थी। स्वास्थ्य मंत्री का आदेश भी नहीं मानता रिम्स प्रबंधन। राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स की व्यवस्था बेपटरी होती जा रही है। मरीजों के लिए सुविधा देने की बात लगातार होती रहती है, लेकिन यह सिर्फ जुमला ही बनकर रह जाता है। रिम्स इस कदर बदहाल है कि मरीजों के बेड के गंदे चादर तक नहीं बदले जाते, वो भी तब जब चादर बदलने का आदेश सूबे के स्वास्थ्य मंत्री ने खुद दिया है। इससे यह भी समझा जा सकता है कि रिम्स में अधिकारी और कर्मचारियों की कैसी तूती बोलती है। उन्हें विभागीय मंत्री के आदेश की अवहेलना करने से कोई भी परहेज नहीं है। दरअसल अप्रैल 2023 में राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता रिम्स निरीक्षण के दौरान मरीजों के बेड पर गंदे चादर देखकर भड़क गए थे। निलंबित आईएएस छवि रंजन को झटका। पूर्व डीसी और वर्तमान में निलंबित आईएएस छवि रंजन को कोर्ट से झटका लगा है। पीएमएलए कोर्ट ने उनकी याचिका को खारिज कर दिया है। 18 मई को छवि रंजन ने याचिका दायर कर सप्ताह में दो दिन पत्नी से बच्ची से मिलने देने का आग्रह किया था। जेल में बंद छवि रंजन को इस बाबत अनुमति देने से कोर्ट ने इनकार कर दिया है। बता दें, पीएमएलए कोर्ट के विशेष न्यायाधीश दिनेश राय की अदालत में सुनवाई के दौरान छवि रंजन के अधिवक्ता ने कोर्ट से आग्रह किया कि सप्ताह में दो दिन परिवार से मिलने की छूट दी जाए। इस पर ईडी के विशेष लोक अभियोजक शिव प्रसाद ने आपत्ति जताई। उन्होंने अपनी दलील में कोर्ट को बताया है कि निलंबित आईएएस छवि रंजन न्यायिक हिरासत में है। ऐसे में किसी भी व्यक्ति को विशेष सुविधा नहीं दी जानी चाहिए। वह जब तक जेल में है उन्हें जेल मैनुअल का पालन करना होगा। धन्यवाद।